जै मातादी दोस्तों कैसे हैं आप सब कमेड बॉक्स में हरहर महादेव लिखना ना भूलिएगा हिंदू धर्में सुभकार्य जैसे ग्री प्रवेश सगाई विवा को सुभ मुहरत में ही किया जाता है ठीक उसी प्रकार मुंडन संसकार का बहुत अधिक महत्व बताया गया ह और मुंडन को विश्व मुहरत में ही करना चाहिए मुंडन संसकार को चूडा कर्म संसकार भी कहा जाता है मुंडन संसकार किसे कहते हैं मुंडन संसकार वह प्रक्रिया है जिसमें जन्म के बाद बच्चे के बाल को पहली बार उतारा जाता है माना जाता है जन्म के बाद ब बेक्टेरिया चिपक जाते हैं और इसी लिए एक साल के भीतर-भीतर मुंडन कराना आवशेक हो जाता है मुंडन कराने से बच्चा हश्ट पुष्ट होता है वहीं उसको दिरगायू होने का आशिरवात भी प्राप्त होता है मुंडन संसकार से रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियोज बिनाए हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मिल जाएगा मुंडन संसकार का या सुमूरत मैं आपको पंचांक के नुसार बता रहे हो अगर आप चाहे तो अपने नज़्दी की किसी पंडित या फिर जोतिसी के साथ इस मूरत को साजा कर सकते हैं आइए जानते हैं 2024 में मार्च और अप्रेल में मुंडन संसकार के सुमूरत क्या होंगे मार्च 2024 सुमूरत है पहला सुमूरत 8 मार्च 2024 का सुमूरत आरंब होगा शुबा 6 बचकर 38 मिनट से रात 11 बजे तक का ही सुमूरत रहेगा 13 सितिति रहेगी और स्रवन नच्छत्र नेक्ट सुम्मूरत मार्च का 20 मार्च को है दिन बुध्वार रहेगा सुबा च्छे बचकर 24 मिनट से सुम्मूरत आरंब हो जाएगा और रात 11 बचकर 49 मिनट तक रहेगा एक आदा सितिति है उश्य नच्छत्र सुम्मूरत सतािस तारिक दिन बुध्वार का है सुम्मूरत आरंब होगा सुबा च्छे बच कर 17 मिनट से 28 मार्च सुबा च्छे बचकर 38 मिनट तक रहेगी और स्वाती अब बात कर लेते हैं अप्रिल मुंडन संसकर के पहले सुमूरत 4 अप्रेल 2024 दिन गुर्वार का देखा जा रहा है सुमूरत आरंब हो जाएगा सुबाचे बचकर 7 मिनट से और पूरे दिन मुंडण संसकार का सुमूरत है दसमी तिथी रहेगी और श्रवन नचत्र पांस अप्रेल 2024 दिन सुकुर्वार का भी सुमूरत बहुत ही अच्छा माना जा रहा है सुरवत्तम तिथी मानी जा रही है सुबाचे बचकर 6 मिनट से सुमूरत आरंब हो जाएगा और दो पहर एक बचकर 31 मिनट तक का ही सुमूरत आपके पास एकादसी तिथी रहेगी और घनिष्टा नचत्र नेक्स्ट सुमूरत 15 अप्रेल 2024 दिन सुमूरत का है सुबाच बचकर 55 मिनट से दो पहर बारा बचकर 14 मिनट तक का ही सुमूरत है आपके पास सब्तमी तिथी रहेगी और पुनरवश्यू नचत्र आई होप आ आपके लिए विडियो इंफर्मेटिव रहा हो जैमात आदी